नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं IBN24 NEWS। दोस्तों, आपको बता दें कि जिस तरीके से भारत को डिजिटल इंडिया बनाने के लिए जो है एक संज्ञान में लाकर कि अब भारत में हर चीज़ जो है वो डिजिटल होनी चाहिए, पेमेंट डिजिटल जानी चाहिए। यानी कि जैसे कि हम बात कर लें, कुछ मार्केट से ख़रीदते हैं तो उसके लिए हम ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, अलग अलग तरीके की कंपनियां हैं जिनसे हम यूपीआई पेमेंट करते हैं। तो इसके लिए एक सरकार ने जो तरीका अपनाया था कि अब जो टोल टैक्स है वो भी आपका फास्टैग के ज़रिए कटेगा, लेकिन ये फास्टैग जो है कई बार लोगों को परेशान भी कर रहा है और ऐसे में लोगों के लिए जो है गले की फांद भी बन चुका है, क्योंकि ये पीछे खड़ी हुई गाड़ी आप ये देख सकते हैं, इस पीछे खड़ी हुई गाड़ी में भी फास्टैग लगा हुआ है। और यहाँ पर आपको बता दें कि कल ही जो है इस गाड़ी का फास्टैग कटा है और कल जो है इस गाड़ी का फास्टैग कटा है श्रीनगर का। और गाड़ी आप देख सकते हैं कि यहाँ खड़ी है, तो आपको लग रहा होगा कि शायद ये श्रीनगर घूम के आए हैं। तो एक बार बात करने की कोशिश करते हैं क्या कुछ इसके अंदर उनको इसके अंदर दिक्कत आ रही है। तो सर एक बार बताइए कि क्या नाम है आपका? और तो ये जो बता रहे हैं अभी आपने आपका फास्टैग कटा है कल श्रीनगर का आपको उसके अंदर आया है, तो आप श्रीनगर गए सर?
नरेंद्र कुमार। जी, श्रीनगर का मैसेज है। ना ना, श्रीनगर में तो कभी चंडीगढ़ भी नहीं क्रॉस करा जी आज तक।
अच्छा।
हाँ, ये ये तो चंडीगढ़ श्रीनगर का तो मैसेज वैसे सुन के भी मैं ये हो गया कि भाई श्रीनगर का कैसे आ सकता है। चलो मान लो हमारा बसताड़ा पास लगता है, नेड़े तेड़े गई होगी गाड़ी तो तब भी यहाँ का कट जाए, लेकिन श्रीनगर का दिखा रहा है और हम तो बसताड़ा भी नहीं गए जी।
हम्म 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 हम्म। अच्छा,
हाँ, मैं तो ड्यूटी पे गया हुआ था और गाड़ी यहीं खड़ी है। और जो पहली बार कटा है, इससे पहले जब कटा उस टाइम तो गाड़ी कहीं गई नहीं उन तीन चार दिनों में।
इससे पहले भी एक बार कट चुका है?
जी, उस दिन तो बल्कि दो सौ पच्चीस रुपये कटे हैं, कल मैसेज एक सौ दस रुपये का आया है। अब हमें तो समझ में नहीं आया कि भाई ये अपने आप कैसे कट रहे हैं, गाड़ी जबकि यहाँ खड़ी है।
हम्म हम्म हम्म
गाड़ी ज़्यादा मार्केट तक जाती है, वापस आ जाते हैं, ज़्यादातर खड़ी रहती है गाड़ी को कम ही यूज़ करते हैं हम तो।
हम्म। ज़्यादा गाड़ी खड़ी रहती है आपकी? हम्म हम्म हम्म
Karnal से बाहर रेर ही कभी जाना पड़ता है। और ये तो श्रीनगर और चंडीगढ़ ये तो हमारा मतलब ही नहीं है जी।
हम्म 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 हम्म
कभी कभी गए थे, कभी नौकरी लगने से पहले चंडीगढ़ देखा होगा जी यार, और आप श्रीनगर के टोल कट रहे हैं।
जी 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 कहाँ काम करते हैं आप?
मैं इरिगेशन डिपार्टमेंट में नरेंद्र जी हूँ।
अच्छा अच्छा, इरिगेशन डिपार्टमेंट में है।
हाँ जी।
तो आपको तो सारा दिन जो है बिजी शेड्यूल होता है आपका?
बिजी शेड्यूल होता है जी, बिना हम उसकी इन्फॉर्मेशन के तो अपना हेड हेड ऑफिस छोड़ नहीं सकते।
हाँ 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 हाँ।
तो और ये तो गाड़ी तो रेयर यूज़ हो रही है हमारी, तो मोटरसाइकिल से यूज़ होती है।
तो जो पहला आपका फास्टैग कटा था उसमें बता रहे हैं एक, एक कितने दो कितने रुपए कटे थे उसमें
उसमें दो सौ पच्चीस रुपये कटे हुए हैं।
और कितने दिन हो गए हैं उसे?
ये तेरह तारीख की बात है।
तेरह तारीख की बात है,
हाँ, ये वो कहते हैं कि ग्यारह तारीख को आपकी गाड़ी में से टोल कट गया, जो कि ग्यारह ग्यारह दस ग्यारह बारह तेरह तक तो गाड़ी कहीं पर भी नहीं गई, यहीं खड़ी थी गाड़ी तक।
यहीं खड़ी थी।
हाँ।
तो दोस्तों आपने देखा कि तेरह तारीख यानी कि तेरह फरवरी को इनकी खड़ी हुई घर में ये गाड़ी जिसमें फास्टैग भी लगा हुआ है और इनका फास्टैग कट जाता है, दो सौ पच्चीस रुपये का फास्ट फास्टैग कटता है।
दो सौ पच्चीस
और कल यानी कि एक दिन पहले ही इनका फास्टैग दोबारा से लगभग सवा सौ रुपये जो हैं इनके कटते हैं श्रीनगर, उसमें श्रीनगर आ रहा है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से बार बार उनके पैसे कटते जा रहे हैं और ये उन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है जिन लोगों ने अपनी गाड़ियों में फास्टैग लगवाया हुआ है, क्योंकि ऐसे मामले पहले भी देखे जा चुके हैं, हालांकि काफ़ी कम देखे जाते हैं, लेकिन किस तरीके का ये डिजिटल सिस्टम है जिसे डिजिटल इंडिया बनाने के लिए जो है कि अब हम हैंड टू हैंड कैश ना देकर जो है फटाफट से आपका जो है पेमेंट कटेगा और आप सीधा टोल क्रॉस करके आगे चले जाएंगे।
ये देखिए जी, एक सौ दस पेड एट श्रीनगर टोल प्लाजा।
तो यहाँ पर ये देखिए, ये मैसेज भी इन्हें आया हुआ है, ये एक सौ दस रुपये का। ये हम सिर्फ बातें नहीं कर रहे, आपको हम दिखा दिखा भी देते हैं। और यहाँ पर आप देख लीजिए, ये जो इसके अंदर आपको मैसेज जो है हम थोड़ा सा छाँव में दिखाने का प्रयास करते हैं। और यहाँ पर जो है फ़िलहाल ये देख लीजिए एक सौ दस रुपये, ये देख लीजिए एक सौ दस रुपये यहाँ पर कटे हुए हैं। और श्रीनगर टोल प्लाज़ा जो इसके अंदर गाड़ी का नंबर भी H R thirty two M one six six three ये गाड़ी का नंबर है। और आई सी आई बैंक का जो फास्ट टैग जो है ये इसका लगा हुआ है और गाड़ी का नंबर भी आपको दिखा देते हैं H R thirty two M one six six three. तो देख लीजिए किस तरीके से जो है ये फास्टैग इनका कटा और आज जो है ये बल्कि ड्यूटी से आकर जो है इस कवरेज के अंदर खड़े हुए, जिनमें इन्होंने बताया कि पहले भी इनका जो है फास्टैग पहले कट चुका है और अभी भी ये कट रहा है। तो यहाँ पर सर क्या कहेंगे, डिजिटल इंडिया बनाने की कोशिश की गई थी, लेकिन किस तरीके से आपने फिर क्या इसकी कोई कंप्लेंट भी आपने करी थी?
जी, मैंने इसमें एक कस्टमर केयर नंबर आया हुआ है, मैंने उस पर दोनों टाइम कम, अपनी कंप्लेंट दर्ज करवा दी है। उसमें लिखा था कि विद इन ट्वेंटी फाइव डेज़ अगर आप नहीं गए होंगे तो आपके रिफंड हो जाएंगे।
हम्म।
तो मेरे को तो पच्चीस दिन में डाउट हो रहा है कि प, हो सकता है पच्चीस दिन तक तो शायद मेरे से मैसेज भी इधर उधर हो जाए।
तो आपका पेमेंट आया वापस?
अभी तक तो नहीं आया जी।
कितने दिन हो चुके हैं ये कंप्लेंट दर्ज करवाए अभी, मतलब आपको?
ये बारह तेरह दिन हो गए जी।
हम्म हम्म।
अभी उन्होंने उसमें लिखा था कि ट्वेंटी फाइव डेज़।
तो, तो, तो यानी पैसे कटने से तो काफ़ी ज़्यादा दिन हो चुके हैं, बारह तेरह दिन, अभी तक पेमेंट आपका आया नहीं है।
जी, बारह तेरह दिन हो चुके हैं। हम्म, नहीं, और दूसरी और कट गई।
दूसरा और दूसरा और कट गया है।
<laughs> दूसरा और कट गया जी।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पेमेंट तो एक आना था, लेकिन वो पेमेंट तो इनका आया नहीं, बल्कि दूसरे पैसे जो हैं वो और अलग से कट गए हैं। तो यहाँ पर ये ज़रूर है कि यहाँ पर जो सिस्टम इसका बनाया गया है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है और उसमें बहुत ज़्यादा सुधार की ज़रूरत है, क्योंकि फास्ट टैग जो है इसे इस इसलिए भी ज़रूर बनाया गया था क्योंकि आ, सरकार को साथ के साथ पैसे ज़रूर चाहिए, क्योंकि टोल जो है, टोल से काफ़ी सारी दुनिया पहले से ही परेशान थी। टोल को लेकर जो है लोग हमेशा से, आपने देखा है जो खड़े होकर सड़क पर उन्होंने नारे भी लगाए हैं कि यहाँ पर टोल ना लगाएं, वहाँ ना लगाएं। तो उनको लगा कि कहीं लोग पैसे ना कैश नहीं देकर जाते हैं तो ऐसे में फास्टैग ही क्यों ना लगा दिया जाए। लेकिन उसकी वजह से कितनी सारी दिक्कतें लोगों को सहनी पड़ रही हैं कि घर पर बैठे बैठे ही अब पैसे कटने लग गए हैं। तो ऐसे में इस वीडियो को शेयर करें और यहाँ पर जिन लोगों का पहले इस तरीके से पहले पेमेंट कट चुका है वो भी जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि आपका पेमेंट जो है कब कटा, कैसे कटा और क्या आप कहीं गए थे या नहीं गए थे, क्योंकि ऐसे काफ़ी सारे लोग हैं जो पहले भी इस तरह की कंप्लेंट जो है वो कर चुके हैं। हालांकि जो कंप्लेंट सेंटर है उनका दावा है कि ऐसी कंप्लेंट इनकी पहली बार आई है, लेकिन हमारी नज़र में ऐसा नहीं है, ऐसा पहले भी हो चुका है। ऐसे अलग अलग शहरों के अंदर पहले भी कई लोगों के पैसे कट चुके हैं, जो लोग घर के अंदर बैठे बैठे उन्हें मैसेज आ जाते थे। तो यहाँ पर जो है फ़िलहाल सिस्टम कमज़ोर है, पैसे काटने में सरकार काफ़ी तेज़ है, फटाफट से पेमेंट काटने के लिए लोगों से टोल टैक्स वसूलने के लिए फास्टैग जैसी टेक्नोलॉजी को बना दिया गया। लेकिन अब इस टेक्नोलॉजी से कितना लोगों को जो है नुकसान जो है झेलना पड़ पड़ सकता है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो फिलहाल आपसे अपील, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। आप कुछ कहना चाहेंगे? फिलहाल आपका पेमेंट तो आया नहीं है, चाहे कम पेमेंट है ज़्यादा है, लेकिन कहीं ना कहीं लग रहा होगा कि दोबारा भी कट सकते हैं।
नहीं, हम डिजिटल इंडिया के फेवर में हैं, हमें बड़ी खुशी हो रही है, बड़ी बहुत जगह सुविधा भी ये मिल रही है कि हमें नकद नहीं रखना पड़ता, नकद बटुआ भूल गए घर पे, नो प्रॉब्लम।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर डिजिटल अगर इस चीज़ को अगर हैक कर लिया जाए, चलो दो सौ पच्चीस रुपये एक सौ दस रुपये कोई मायने नहीं रखता, पर लेकिन लेकिन हाँ लेकिन बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन ऐसा करते करते तो बहुत सारा पेमेंट चला जाए। अगर हर हर एक आदमी को दो सौ रुपये चला जाए तो कहेगा कोई बात नहीं दो सौ रुपये तो है।
ये इसे मेरा मैटर उठाने का मकसद सिर्फ इतना था, पैसे की बात नहीं है, चाहे ना भी आई हो, लेकिन सरकार के नॉलेज में ये बात आ जाए कि लोगों के अगर इस तरीके से पैसे कटेंगे, चलो अगर गवर्नमेंट की नॉलेज में भी है तब भी हमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
ये हो सकता है कि अगर श्रीनगर सोच के देखिए जी, क्या पता मेरे मेरा फास्टैग के सिस्टम से कोई और गाड़ी टोल क्रॉस कर रही है जो एंटी टेररिस्ट भी हो सकती है।
हम्म। हम्म।
मैं बता दूं बात, श्रीनगर का मैसेज आना मेरे मैसेज मेरे फ़ोन पे और वो भी श्रीनगर के टोल का, तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं तो गवर्नमेंट की नज़र से कुछ ना कुछ बच रहा है, क्रॉस हो रहा है, उसके उस बात को ध्यान में ना लाने के लिए।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल। ये तो आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। हाँ। हम्म हम्म या सिस्टम में कमी है, सिस्टम कमज़ोर है, जो इन्होंने सारा डिजिटल सिस्टम तैयार किया है,
बिल्कुल ये देखो, बिल्कुल बिल्कुल सबसे बड़ी बात यही है कि जो डिजिटल तो है लेकिन वो सेफ क्यों नहीं है, सबसे बड़ी बात यही है।
सेफ नहीं है, क्योंकि इसमें तो ये दिखा रहा है कि आप श्रीनगर होकर आए हैं।
हाँ ये तो ये बता रहा मैं श्रीनगर होया तो ये श्रीनगर पे ये गाड़ी गई नहीं जब कहीं पर, मैं इसका मतलब मैं गया हूँ तो मैं तो गया ही नहीं कहीं पर बाबू जी, ना गाड़ी कहीं पर गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कल के कल का मैसेज है इसमें इक्कीस तारीख का, आप खुद बताओ कि कल में और आज बल्कि कल ही मैसेज आया हुआ है, तो मैं कैसे आ गया?
श्रीनगर तो लगभग एक हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा पड़ जाता है यहाँ से।
बहुत ज़्यादा है ये, मैं तो या तो शाम तक पहुंचता, मान लो मैं आज कल भी चल पड़ता श्रीनगर से टोल क्रॉस करके, तो मैं शायद तो शाम तक तो पहुंचूंगा।
हम्म। हम्म।
ये देखो जी, ये मैं ये कह रहा हूँ कि ये ना एक बहुत बड़ी बात है कि जो ना दुनिया की नज़र में आना बहुत ज़रूरी बात है ये पॉइंट।
जी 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 जी। इसमें बड़े सुधार की ज़रूरत है, अभी बहुत कमज़ोर है सिस्टम, पहले भी ऐसे मामले देखे।
हाँ ये ना ये फास्ट टैग वाला सिस्टम ठीक है, ओके है कि भाई गाड़ी खड़ी नहीं होती टोल पे, लेकिन अगर ये चीज़ मिसयूज़ हो रही है ना तो ये सरकार को थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है यहाँ पे।
जी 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 जी। तो यहाँ पर इस तरीके से ये भी सबसे बड़ा इशू है कि अगर आप कहीं गए नहीं हैं लेकिन आपकी मौजूदगी अगर वहाँ पर दिखती है तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू बन सकता है फ्यूचर में आपके लिए। तो अपील है इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और किसी के साथ पहले ऐसा हुआ हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो फिलहाल आपसे पहले इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, फिर से जुड़ेंगे IBN24 के ऊपर, तब तक के लिए जय हिंद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।